गाइस welcome back और आज हम दोबारा से कंटिन्यू करने वाले हैं ranch simulator and finally guys ये हमारा ranch simulator को होने वाला है एपिसोड नंबर 14। तो गाइस यार जैसे कि आप सभी ने हमारे पिछले एपिसोड में देखा होगा, यहाँ पे हमने एक ग्रेनरी और एक विंड मिल बनाया था जो कि हमारे फीडर को इजीली भर दे रहा है। एंड यहाँ पे गाइस हमारा काफी ज्यादा बड़ा नुकसान हो चुका है। जब से गाइस मैंने ये लगाया ना, मैं वीट्स वगैरह दुकान से लेके आना भूल जा रहा हूँ, जिस कारण से हमारे काफी ज्यादा चिकन्स मारे गए हैं। तो अभी आपको दिखाता हूँ कि हमारे कितना ज्यादा बड़ा नुकसान हो चुका है। सबसे पहले तो गाइस इन चिकन को मैंने डिसाइड करा जितने मर गए हैं ना, तो इनको मैं यहाँ पे पैक करता हूँ। पहले ये बाहर निकल रहे हैं भाई, इनको बाहर नहीं निकलने देना। सो हम लोग सबसे पहले तो यहाँ पे उठाएंगे, ठीक है। देखो कितने सारे मर गए, तो एक एक करके मैं सबको इसके अंदर डाल देता हूं। लगभग काफी ज्यादा चिकन्स को अपने को नुकसान हो चुका है, लगता है एक तो भर ही जाएगा इतने में। तो वो ठीक है गाइस, सारे के सारे चिकन्स मैंने यहां से उठा दिया। I hope एक आधा बाहर भी होगा, बाहर तो नहीं है। अभी जो है ना मैं इससे बाहर निकलता हूँ। अभी सबसे पहले मेरे को यहाँ पे चेकआउट करना है इसमें कितने चिकन्स आए हैं। लगभग गाइस 9 चिकन्स आए हैं और 2 रोस्टर के मीट है। भाई एक और मेरे को कूलर लेके आना पड़ेगा एंड उसमें भी हम लोग चिकन्स का मीट भरते हैं। एंड काफी ज्यादा भाई लोग में से ये बोल रहे थे कि भाई अपनी गाड़ी को अपग्रेड करो, तो फाइनली आज भी हम अपनी गाड़ी को अपग्रेड करेंगे। उसके बाद हम लोग एक BARN HOUSE बनाने वाले हैं जिसमें हम अपनी काउस को रखेंगे। अरे किधर भाग रहा है एक चिकन गाइस, यहाँ पे से बाहर भाग गया। चलो कोई नहीं, उसको तो मैं इजीली अंदर लेके आ जाऊंगा। आ, लगता है इसके अंदर कुछ ना कुछ तो था, तो इसको मैं यहाँ पे रखता हूँ। एंड अपना दूसरा चिकन कहाँ गया जो बाहर निकला था? सबसे पहले मैं यहाँ पे चेकआउट करता हूँ। ओके ये रहा भाई, किधर भाग रहा है, मतलब भागने की तैयारी पूरी है गाइस इनकी। ओके ये तो भरा हुआ है, 9 चिकन्स है, 2 रोस्टर का मीट है एंड उसमें लगता है मेरे को पिग का मीट होगा और एक कुछ चिकन्स होंगे। तो याला भी फटाफट से भरते हैं। एंड uh, अभी जो है ना गाइस मैं BARN HOUSE का ब्लूप्रिंट प्लेस करता हूँ एंड जल्दी से हम अपना BARN HOUSE भी अभी बिल्ड कर लेंगे। ओके एक एक करके सब पैक कर दो इसमें। लगभग ये तो कंप्लीट हो चुका है। ओके एक ये रहा। एंड फाइनली गाइस हमारे पास अभी काफी ज्यादा मीट हो चुका है, वो भी सारा का सारा चिकन्स का है। तो इनको मुझे अभी फटाफट से अपनी गाड़ी में लोड करना होगा। एंड सबसे पहले तो मैं अभी अपने के लिए काउस के लिए BARN HOUSE बनाऊंगा एंड उसके लिए मेरे को काफी ज्यादा फ्लैंक्स चाहिए। फ्लैंक का गाइस हमने काम ऑलरेडी कंप्लीट करा हुआ है। तो ये चिकन कूप बनाने का प्लानिंग थी मेरी यहाँ पे, पर हमारा प्लान है कि हम जो है ना यहाँ पे नहीं बनाएंगे चिकन कूप एंड हम लोग चिकन कूप की लोकेशन वही रखेंगे। एंड वहां पे जो है ना गाइस हम लोग एक ग्रेनरी और एक विंड मिल वहां पे भी बनाने वाले हैं, जिससे उनका भी ग्रेन का काम इजीली हो जाएगा। पर हमारे पास जो है ना अभी काफी ज्यादा पिक्स है, तो मे बी नेक्स्ट वीडियो में हम बड़े बड़े चिकन कूप बनाएंगे याले, और उसके साथ साथ ये ग्रेनिनरी भी लगाएंगे और एक विंड मिल भी लगाने वाले। तो सबसे पहले मैं ये जो मैंने क्राफ्ट किया था मेरा ब्लूप्रिंट उसको तोड़ देता हूँ। ओके गाइस यहाँ पे हम लोगों ने तोड़ दिया। अभी मेरे को BARN HOUSE का ब्लूप्रिंट लगाना है अपने काउस के लिए। तो barn house front section and वो कहाँ पे रखे, तो मुझे देख देख के चलना पड़ेगा। ओके मैं ऐसे करता हूँ ना, यहाँ पे से जा सकता हूँ पर यहाँ पे बन नहीं रहा है, ऐसे क्यों, वो देखना पड़ेगा। सबसे पहले तो मैं यहाँ पे से ये प्लेट्स हटाता हूँ, ठीक है, ये हटा दिया, ये भी हटा दिया एंड ये वाला सेक्शन मेरे को क्लियर करना पड़ेगा। तो ठीक है, फटाफट से हम ये वाला सेक्शन क्लियर करते हैं। I think इससे वुडन लॉक्स मिलेगा, उसको मैं यहाँ पे रख देता हूँ। एंड गाइस ये पुराना विंड मिल है जो कि काफी ज्यादा टूट चुका है, सो इसको हम अभी डिस्ट्रॉय कर देते हैं। ओके ये हमने डिस्ट्रॉय कर दिया। अब जो है ना जगह काफी ज्यादा क्लियर लग रही है, पर सबसे पहले इसको भी क्लियर करो। तो ठीक है गाइस, अब जो है ना मैं BARN HOUSE का ब्लूप्रिंट यहाँ पे इजीली प्लेस कर सकता हूँ। तो मुझे कुछ इस डायरेक्शन में प्लेस करना है। Let's go, I am ready. देखते हैं मुझे यार एग्जैक्ट किस तरीके से पता चलेगा। तो गाइस यहाँ पे से हम BARN HOUSE बनाना स्टार्ट करें। पहले एक लोकेशन देख लेता हूँ, एकदम सेंटर में है। सो, लगभग लगभग सही है गाइस, इतना भी बुरा नहीं है, पर लगता है मैंने उल्टा प्लेस कर दिया। हाँ तोड़ना पड़ेगा। ओके फ्रंट सेक्शन हम कुछ इस तरीके से प्लेस करेंगे। तो ओके गाइस मैं यहां पे से देख के प्लेस कर सकता हूं। तो I think यहां पे हम प्लेस करेंगे, हो जाएगा। ओके सो फाइनली गाइस यहाँ पे हमने फ्रंट सेक्शन अपना BARN HOUSE का प्लेस कर लिया है। अभी मेरे को लगभग तीन से चार एकदम मिडिल वाले सेक्शन प्लेस करने हैं, तो एक एक करके इनको करते। ओके यहाँ पे थोड़ा सा दिक्कत हो रहा है, सो इसको भी मेरे को यहाँ पे तोड़ना पड़ेगा। तो ओके गाइस ये हमने फ्रंट सेक्शन इसका प्लेस कर दिया। अभी मेरे को इसके काफी ज्यादा मिडिल सेक्शन प्लेस करने होंगे। एक यहाँ पे प्लेस करते हैं, एक यहाँ पे, एक यहाँ पे। तो अभी जो है ना गाइस बस मैं ज्यादा बड़ा BARN HOUSE नहीं बनाऊंगा क्योंकि हमारे पास इतनी ज्यादा काउस नहीं है। जैसी काउस ज्यादा हो जाएंगी तब हम बड़ा BARN HOUSE बनाना स्टार्ट करेंगे। तो लगभग हमारा BARN HOUSE का ब्लूप्रिंट तो प्लेस हो चुका है एंड इसके लिए मेरे को ओनली फ्लैंक्स चाहिए। ओके ओनली फ्लैंक्स ना, हाँ गाइस ओनली वुडन फ्लैंक्स तो हो जाएगा, इतना फ्लैंक्स तो हमारे पास है। और एक मेरे को यहाँ पे डोर का ब्लूप्रिंट भी प्लेस करना है। आ, फ्रंट डोर, तो ओके गाइज ये रहा हमारा मेन डोर जिसका ब्लूप्रिंट हमने ऑलरेडी प्लेस कर दिया। थोड़ा सा पीछे हो चुका है पर कोई नहीं, इतना कोई प्रॉब्लम नहीं होगा इसमें। तो अभी जो है ना गाइस हम सबसे पहले यहां से चलते हैं। वैसे मेरे पास पिग्स भी काफी ज्यादा है, सो मैंने डिसाइड करा है जो मेल पिग्स है ना मैं उनको सेल आउट कर दूंगा। I think ये मेल पिग है, हाँ इसको ऐसे करते हैं ना लेके चलते हैं अपनी गाड़ी में बिठाकर सेल आउट कर देंगे। भाई इसके ऊपर से चढ़ के निकलना पड़ेगा कि मार के चले। हाँ गाइस इनको ऐसे करते हैं ना कुछ पिग्स को हम किल कर देते हैं जो मेल पिग है, क्योंकि अपने को, और ये फीमेल ही है, ये तो प्रेग्नेंट है, मैंने फीमेल को ही टपका दिया था, ये मेल है। ओके रिलोड करना पड़ेगा गन। ओके एक गया, ये भी मेल है, ये भी गया, ये भी मेल है। तो गाइस अभी जो है ना दो कोई कुक डालते हैं एंड इनकी स्किन निकालते हैं फटाफट से, और जल्द से जल्द ये कूलर्स जो है ना इनके अंदर भर देंगे। अपने को पैसे की काफी ज्यादा जरूरत है अभी, क्योंकि हमें अपनी गाड़ी भी अपग्रेड करना है एंड उसके साथ साथ अपने को BARN HOUSE भी बनाना है। ओके दूसरा कूलर भी भर चुका है, ये भी भरा हुआ है, इसको भी मैं यहाँ पे प्लेस करता हूँ। ओके सारा का सारा पॉर्क का मीट मैंने यहाँ पे इस कूलर में रख दिया। अभी भी कुछ खाली है, पहले मैं चेकआउट करता हूँ कौन सा कूलर में अभी स्पेस है। नहीं तो गाइस एक ही पॉर्क का मीट है। ओके इसमें आ जाएगा। ओके आ गया। अभी मैं फटाफट से अपनी गाड़ी लेके आता हूँ। साथ के साथ गाइस इस गाड़ी को भी हम क्या करेंगे, अपग्रेड कर लेंगे। Let's go. And जितना भी हमारे पास पॉर्क का मीट है ना इसको यहां पे लोड कर देते हैं। ओके बारह है इसमें। वैसे गाइस हमने काउ का मिल्क काफी लंबे टाइम से नहीं निकाला, तभी गाइस वो बुलाने लगी है, आजा भैया दूध निकाल लो अपना। पर नहीं अभी नहीं, मिल्क हम बाद में करेंगे। तो पहले तो मैं इसको भरता हूं एंड ये भी है। I think guys इनके ऊपर आ जाना चाहिए इसको। ओके ऊपर आ जाएगा, तब स्पेस का कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैं सोच रहा था स्पेस का हमारे पास प्रॉब्लम हो जाएगा, पर स्पेस का कोई प्रॉब्लम नहीं है। ओके ये भी खाली है, ये भी खाली है। अभी कुछ चिकन से उनको भी लेके चलना है। अभी फटाफट से हम अपने गाड़ी में चिकन्स को भी लोड करते हैं जो कि बेचारे भूख के कारण मारे गए थे। सो, इसको मैं यहां पे प्लेस करता हूं, एक एक करके सब लेके चलते हैं। आज भी लगता है हमारे पास काफी अच्छे अमाउंट में पैसा हो जाएगा। Let's go. उसके बाद हम लोग गाड़ी को अपग्रेड करेंगे।
तो लेट्स गो गाइस, अभी डाला फटाफट से ऊपर करते हैं। अब जो है हम फटाफट से जाने वाले सीधा बर्गर शॉप में। एंड उसके बाद गाइस मैंने एक जगह में अपनी जो छोटी यूटीवी है और ट्रेलर रखा हुआ है, जिसके अंदर मैंने काफी ज्यादा वुड वगैरह कलेक्ट करके, आई मीन टेबल सोशे कट करके फ्लैंक्स बना के रखी हुई है, क्योंकि मुझे पता था आज मुझे BARN HOUSE बनाना है। तो गाइज आप लोग देख सकते हो वहां पे अपनी यूटीवी खड़ी है, उसको अभी हम लेके चलेंगे एंड अपनी गाड़ी को जो है ना अपनी शो के सामने प्लेस कर देंगे, आई मीन खड़ी कर देंगे एंड उसे हम बाद में लेके चलेंगे। अभी तो मैं सबसे पहले देखता हूँ अपने को कितना माल मिलेगा इससे। भाई पहले गाड़ी को ढंग से पार करता हूँ, क्योंकि काफी बार होता है गाइस कि वो प्लेस नहीं होता, कि पूरा मीट नहीं आता रे इसमें प्राइस में। Okay let's go, checkout करते हैं कितने का है। तो लगभग गाइस यहाँ पे सात मेरे पास चिकन से, दो रोस्टर का मीट है। रोस्टर का मीट ज्यादा कॉस्टली है, लगभग तीस डॉलर का एक रोस्टर है। एंड यहाँ पे चार रोस्टर मारे गए थे मेरे टोटल, काफी ज्यादा बड़ा नुकसान हुआ था। तो हम जो है ना अभी सारा का सारा सेल आउट कर देते। वैसे मेरे पास चिकन के एग्स भी काफी ज्यादा है, सो उनको लेके आना भूल चुका हूँ। एंड यहाँ पे देखते गाइस प्राइस क्या चीज है। ओके, अगर पोर्क के मीट बॉल दूंगा, चीज दूंगा, चीज भी बनता है गाइस इसमें क्या। ओके, लगता है मेरे को चीज भी बनता है, बीफ मीट। तो प्राइस जो है 1.6 मल्टीप्लायर है भाई, काफी ज्यादा है। सबसे पहले जो है ना हम यहाँ पे से चलते हैं सीधा गैराज में, अपनी गाड़ी को अपग्रेड करते हैं, क्योंकि अभी अपने पास काफी ज्यादा पैसा है। ओके, ले चलो गाड़ी को सीधा अंदर। तो भाई आ, सबसे पहले तो क्या अपग्रेड करें। अरे भाई ये चीज काफी ज्यादा गजब लग रही है गाड़ी में, है ना गाइस। ये ये काफी ज्यादा बढ़िया है। एंड इसमें जो है ना गाड़ी को लगभग 150 डॉलर्स लगेंगे। और सैचुरेशन बोले तो किस चीज का, मुझे ब्लैक कलर ही ज्यादा अच्छा लगता है, सो मैं कलर में तो कोई चेंज नहीं करने वाला। एंड ब्लैक कलर काफी ज्यादा बेटर है। तो गाइज ये मैंने अपनी कार को अपग्रेड कर लिया है, जो कि काफी ज्यादा बढ़िया लग रही है। एंड फाइनली गाइज इतना ही अपग्रेड करेंगे। अब जो है ना कार अपनी काफी ज्यादा बढ़िया लग रही है, देख लीजिए। तो अब जो है मेरे को यहाँ पे से फटाफट से निकलना है, कहाँ पे, जहां पे हमने शोर रखी हुई है। एंड उसके बाद जो है ना गाइज हम लोग निकलते हैं सीधा अपना BARN HOUSE बनाने के लिए।
तो देख लीजिए गाइज यहाँ पे आपने काफी ज्यादा काम करके रखा हुआ है, जो कि काफी ज्यादा बढ़िया है। तो अभी अपने को याली गाड़ी लेके जाना है सीधा अपने रेंच में एंड फटाफट से अपना BARN HOUSE बनाएंगे। ओके ट्रेलर को कनेक्ट करता हूँ, कनेक्ट ऑलरेडी हो चुका है। लेट्स गो बॉयज, ये काफी ज्यादा तेज चलता है भाई, इतना लोड लेके भी क्या ही गजब भाग रहा है। अब सही हो जाएगा ना गाइज, अपना काउज अलग है, गाय पिग्स अलग है, तो हम लोग अलग से फोकस कर पाएंगे। ओके फाइनली गाइज हम लोग पहुंच चुके हैं एंड फटाफट से अपना ये कंप्लीट करते हैं। सबसे पहले तो मैं ये जगह कंप्लीट करूंगा, एक एक करके फटाफट से इसको कंप्लीट करते हैं। भाई लगता है रात होने वाली है तो काफी ज्यादा प्रॉब्लम हो जाएगा। रात होने से पहले मैं इसको कंप्लीट करने का ट्राई करूंगा, मैं भी कंप्लीट कर दूं। सो, यहाँ पे लाइट कट हो गया था, मेरे को ऑफ जाना पड़ा क्योंकि लाइट काफी देर तक नहीं था। सो, इतना लोड मेरा इन्वर्टर नहीं उठा पा रहा है। तो अभी जो है ना गाइस, सबसे पहले हम अपना रेंच को कंप्लीट करते हैं एंड उसके बाद हम लोग अपनी काउस को जो है यहाँ पे शिफ्ट कर लेंगे। एंड एक सेक्शन तो लगभग बन के रेडी हो चुका है एंड अभी मेरे को ऊपर का सेक्शन इसका कंप्लीट करना है, जो कि मैं फटाफट से कर लेता हूँ। ओके ओके गाइज, ये सेक्शन तो लगभग पूरा कंप्लीट हो चुका है एंड वुड्स की काफी ज्यादा जरूरत है। मुझे लगता है हमारे पास थोड़ा सा फ्लैंक्स कम भी हो सकता है क्योंकि काफी ज्यादा फ्लैंक्स लग रहा है गाइज इसमें। ओके लगभग एक सेक्शन तो बन के रेडी हो गया है, अभी ये सेक्शन हमें कंप्लीट करना है। तो मैं फटाफट से गाइज इसको कंप्लीट करता हूं एंड uh, मिलता हूं सीधा आपसे जब ये पूरा कंप्लीट हो जाएगा। सो, ऐसे करते हैं ना गाइज, पहले पहले बार में जो है हम ऊपर वाला सेक्शन को कंप्लीट करते हैं एंड uh, बाकी सेक्शन हम बाद में देखेंगे। सबसे पहले इनको उठाऊं एंड ऊपर का पूरा कंप्लीट करते हैं एंड नीचे का हम लोग धीरे धीरे कर लेंगे। ओके सबसे पहले तो यहाँ पे लगाता हूँ एक, यहाँ पे दो लगेंगे। ओके सो हमारी छत तो बन के लगभग रेडी हो चुकी है। अभी मेरे को ये वाला सेक्शन भी इसका अपग्रेड करना है। तो ठीक है गाइस, ऊपर वाला सेक्शन लगभग रेडी हो चुका है। अब फटाफट से लगता है इतनी फ्लैंक से तो इजीली काम बन जाएगा अपना। एंड मे बी मैं नेक्स्ट वीडियो में एक बिग चिकन कूप भी बना सकता हूं इतने फ्लैंक्स में।
ओके गाइस ये लगभग रेडी हो गया है। एंड बेस तो लगभग हमने रेडी कर लिया। अभी मैं इस वाले सेक्शन को भी पूरा कंप्लीट करता हूँ। अभी मुझे जो है सबसे पहले वुडन के प्लैंक्स लाने पड़ेंगे काफी ज्यादा। ओके सो फाइनली गाइस अपनी छत पूरी कंप्लीट हो चुकी है। अब बस हमारा ये सेक्शन रह गया है। सो इसको भी मैं फटाफट से कंप्लीट करता हूँ और मुझे डोर भी लगाना है। लगता है डोर के लिए ना अपने को वो बाई करके आना होगा। क्या बोलते हैं गाइस अपने के लिए मेटल, क्योंकि मेटल अपने पास बिल्कुल भी नहीं है। सो मे बी अभी जो है ना मैं हार्डवेयर स्टोर जाऊंगा मेटल बाई करने के लिए। तो ठीक है, ये सेक्शन लगभग रेडी। और मे बी नेक्स्ट वीडियो में जो है मैं अपने BARN HOUSE में लाइटिंग करूंगा, क्योंकि रात को जो है ना काफी ज्यादा अंधेरा लगता है, तो वो मुझे इतना ज्यादा खास नहीं लगा अंधेरे में। तो मैंने डिसाइड करा अभी मेरे को दिखा है लाइटिंग का ऑप्शन। सो नेक्स्ट वीडियो में हम लोग अपने BARN HOUSE में गजब की लाइटिंग करने वाले हैं, जिसको देखने में काफी ज्यादा मजा आएगा। ओके गाइस लगभग हमारा BARN HOUSE जो है वो बन के रेडी हो चुका है, बस लास्ट सेक्शन बचा हुआ है जो कि चुटकियों में कंप्लीट हो जाएगा। एंड अभी मेरे को मेटल लेने भी जाना है, पर यार मेरे को सबसे पहले वो निकालना था। एंड अपना जीप जो है ना वो तो काफी ज्यादा दूर है। सो अपन लोग सबसे पहले ऐसे करते हैं ना, जीप ही लेके आएंगे अपनी बड़ा वाला गाड़ी। Okay okay so finally guys अपना जो रैंच है, I mean ranch का BARN HOUSE वो बन के लगभग रेडी हो गया है। और रात भी हो गई है, मुझे चिकन्स को भी चेकआउट करना है, कहीं जो थोड़े बहुत बचे हुए चिकन्स हैं वो भी ना मर जाए। ठीक है, ओके ओके बस ये रह गया। तो ठीक है गाइस अभी काफी ज्यादा अंधेरा हो चुका है। सो मैं ऐसे करता हूँ ना, लाइट ऑन करता हूँ। एंड सबसे पहले तो यहाँ पे डोर प्लेस करते हैं। अभी मुझे दिख भी नहीं रहा है, तो I hope आपको भी नहीं दिख रहा होगा। सो ऐसे करते हैं ना, सबसे पहले हम सो के आते हैं एंड uh, सीधा मिलते हैं आपसे मॉर्निंग में। बारिश भी होने लगी है काफी ज्यादा तेज। ओके गाइज यहाँ पे मॉर्निंग हो गया है। अभी जो है ना सबसे पहले हमें अपने BARN HOUSE को पूरा कंप्लीट करना है। रात को हम लोग काफी अच्छा सोए थे एंड अपने पिग्स को तो देखो अभी भी कैसे सो रहे हैं, जैसे कुछ हुआ ही नहीं होगा इधर। ओके पिग्स के बेबीज भी काफी ज्यादा हैं। एंड काउ का कब से गाइस हम लोग मिल्क वगैरह बिल्कुल भी नहीं निकाल रहे, क्योंकि अपने को इतना टाइम मिल ही नहीं रहा है कि इनका मिल्क भी निकाल पाए। तो मुझे गाइस सबसे पहले जो है ना लाइट को ऑफ करता हूँ एंड यहाँ पे अभी डोर्स लगाने हैं BARN HOUSE में, नहीं तो यहां से सबके सब भाग जाएंगे। ठीक है, एक डोर यहां पे लगा दिया, एक डोर यहां पे लगा देते हैं। ओके सो, बारह वुडन के प्लैंक्स चाहिए। ओके इसमें लग चुका है सारे का सारा, अब बस ये बचा हुआ है एंड इसमें भी बारह चाहिए। तो हम लोग ऐसे ही करते हैं ना, जितने प्लैंक्स इसमें लगेंगे सबसे पहले मेन डोर का प्लैंक्स का काम कंप्लीट करते हैं एंड उसके बाद लास्ट वाले का करेंगे। तो लेट्स गो। ठीक है, लगभग बारह लग चुकी हैं, चार और लगानी है। सो गाइज यहाँ पे अपना मेन डोर का प्लैंक्स का काम कंप्लीट हो चुका है, बस हमें मेटल चाहिए। अगर मेन डोर अभी नहीं बनेगा तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि गाइज मेन डोर के आगे हम ऐसी जो फैंस है ना वो प्लेस कर लेंगे। सो मेन डोर का भी इतना कोई दिक्कत नहीं है अपने को, ठीक है। अब मेरे को थोड़ा सा मेटल चाहिए, मेटल भी मेरे पास ऑलरेडी है। जब मैं ग्रेनरी और विंड मिल बनाया था ना, थोड़ा सा मेटल बचोगा, बस दो मेटल होना चाहिए। नहीं गाइज अपना ये डोर भी बन जाएगा और ये भी बन जाएगा। पहले ऐसे ही करते हैं ना, इसको बनाते हैं एंड उसके बाद हम लोग इसको बनाएंगे। अब देखते हैं इसके लिए मेटल बचता है या नहीं बचता। ओके हो गया एंड ये भी प्लेस करता हूं। ओके गाइस फाइनली रेडी हो चुका है। एंड अभी जो है ना सबसे पहले हमें यहाँ पे फीडिंग टर्फ बनाना है काउस के लिए। तो उसके लिए हमें बनाने के लिए क्या क्या चाहिए एंड देखते हैं। यहां से मिलेगा आई थिंक, नहीं यहां पे तो नहीं है, रेंच के ऑप्शन में मिलेगा, रेंच के ऑप्शन में भी नहीं है, घर वाले भी नहीं है, इसमें होगा मे बी। तो ओके गाइज ये रहा, देखो वाटर बाउल सबसे पहले मैं यहां पे प्लेस करता हूं। पिछले वाले बाना उसमें हमने गलती किया था कि इससे चिपका के लगा दिया था, मतलब थोड़ा सा डिस्टेंस था बीच में। सो वाटर बाउल की इतनी ज्यादा जरूरत नहीं होती, अपने को फूडिंग टर्फ की ज्यादा जरूरत होती है, क्योंकि गाइज एक भी लगा दी तो चल जाएगा काम। वैसे मैं दो लगाऊंगा यहां पे, नहीं यार ऐसे करते हैं ना, इनको यहां पे प्लेस करते हैं, एक यहां पे और एक यहां पे, क्योंकि गाइज यहां पे मैं वो बनाने का प्लान है मेरा, क्या बोलते हैं जो छोटे छोटे वो थे ना पर्टिकुलर सेक्शन, आ, वो चीज बनाएंगे। सो वो तो यहाँ पे नहीं लगती एंड पानी का भी यहाँ पे लगाते तो दो, ठीक है, एक यहाँ पे और एक यहाँ पे। और जो मैंने एक्स्ट्रा बनाया था ना उसको मैं तोड़ता हूँ, किधर है वो, वो ये रहा वाटर बॉल का। तो अभी इनके लिए मेरे को कितना चाहिए आ, वो देखता हूँ, लगभग सोलह सोलह प्लैंक्स एंड मेरे पास इतना तो है। लगता है आज सारे का सारा प्लैंक्स यहीं पे खत्म कर देंगे।
आठ लगा दिया है। ओके सो मैं डायरेक्ट आपसे मिलता हूं जब हम ये पूरा कंप्लीट कर लेंगे। तो गाइज यहां पे जैसे मैंने बनाया नहीं है, ये ऑटोमेटिकली फिल भी हो गया, मतलब एक सेकंड नहीं हुआ बनाते हुए एंड डायरेक्ट फिल। तो ग्रेनरी का गाइज यही यूज है जो कि काफी ज्यादा बढ़िया है। तो अभी जो है मैं वाटर बॉल बनाता हूं एंड आपको दिखाऊंगा कि वाटर बॉल कितने जल्दी ऑटोमेटिकली फिल हो रही है। ओके, अभी मेरे को एक बारी और लाना है। लगता है एक वाटर बॉल सफिशिएंट होगी, अपने को ज्यादा बनाने की जरूरत नहीं है। तो ये काफी छोटा बान उसे आ, मुझे लग रहा है। और देखो गाइज अपना आप ऑटोमेटिकली पानी भर चुका है एंड ये जो एक्स्ट्रा प्लैंक्स है ना मैं यहाँ पे डालता हूँ एंड इस वाटर बॉल को तोड़ देते हैं। ठीक है गाइज, अब जो है ना काफी ज्यादा बढ़िया लग रहा है। एंड यहाँ पे मेरे को वुडन के फेंसेस लगानी है। मैं चाहता हूँ काउस बाहर भी निकले ना तो इतना कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। ओके सो मुझे जो है ना यहाँ पे सबसे पहले फेंसेस बनानी है। ओके गाइज ये रही वुडन फेंस, आ, मैं लगाऊंगा यहां पे से। ओके इनसे चिपका के लगाना है गाइज, ठीक है। वैसे अगर स्ट्रेट लगाऊं तो वो भी बढ़िया लगेगा। ओके गाइज यहाँ पे हम लोगों ने दोबारा से बनाया, पर यहाँ पे थोड़ा सा दिक्कत हो रहा है, ये कुछ इस तरीके से बन रहा है। चलो फिर भी गाइज ये काफी ज्यादा बढ़िया है। आ, पहले वाले में काफी ज्यादा दिक्कत हो रहा था एंड ये वाला कुछ फ्लैंक काफी बढ़िया लग रहा है। तो चलो गाइज इसको फटाफट से हम लोग कंप्लीट करते हैं। ओके आई थिंक हो जाना चाहिए जितनी फ्लैंक्स हमारे पास है। भाई बारिश काफी ज्यादा तेज हो रहा है। अभी मेरे को पेंट भी लाना है गाइज, इनमें हम लोग पेंट भी कर सकते हैं। सो नेक्स्ट वीडियो में हम लोग पेंट करने का भी ट्राई करेंगे इनमें।
ओके गाइस फाइनली हमारा जो BARN HOUSE है काउस का वो बन के रेडी हो चुका है फटाफट से गाइस। इसमें जो है ना गाड़ी काउस को हम अंदर डाल देते हैं। ओके अपनी गाड़ी इससे कनेक्ट हो चुकी है और फटाफट से हम जो है ना इसको आगे लेके चलते हैं। ओके यहाँ पर से मैं उतरता हूँ एंड सबसे पहले अपनी काउस लेके आऊंगा। भाई पिग्स भी अपने काफी ज्यादा बड़े हो चुके हैं, मतलब गाइस आप लोग समझ रहे हो अब तुम्हारे भाई के पास पैसा ही पैसा होगा। ये देखो बाहर निकलने की फुल प्लानिंग है, पर पहले मैं ग्रेनरी को चेकआउट कर लेता हूँ, इसमें कुछ ना कुछ है या नहीं है। लगभग गाइस ये सारा का सारा वीट खा चुके हैं, 105 डॉलर्स लगेंगे इसको फिल करने में, तो फटाफट से हम फिल कर देते हैं। एंड 105 डॉलर्स गए। तो अपने पास जो है ना गाइस लगभग दो सांड हो गए भाई, दो सांड हो चुके हैं। लगता है एक सांड को हम मरवा देंगे। आ जा बेटे तू बाहर आ, इसको क्लोज करो। अभी इसको लेके चलते हैं इनके BARN HOUSE में। आ जा भाई, गेट यहाँ पे इस वाले का। ओके गाइस एक एक करके हम सारी की सारी काउज यहाँ पे लेके आ जाएंगे। तुम यहाँ पे मजे करो, ये तुम्हारा BARN HOUSE है एंड ये सांड है भाई। मैं तो सोच रहा था अगर काउज गाय होगी ना तो उसमें अपना प्रॉफिट है। चलो कोई नहीं गाइस, हम लोग इसको ना बर्गर शॉप में सेल आउट करके आ जाएंगे। चलो इसको मैनेज करते हैं। आ जा भाई तू भी बाहर फटाफट। अबे आ जा भाई सांड, लगता है गाइस सांड आने को तैयार नहीं है। आ, वो भी बोलेगा अबे किधर से आओ रास्ता, ये, ये, ये इधर आ तू चल। इन्होंने बेचारे का रास्ता रोक के रखा हुआ है, आ जाओ। ओके अब इसकी बारी है। एंड फाइनली गाइस अब अपनी एक काउ बची हुई है, उसको भी फटाफट से हम लोग अपने रेंच में लेके चलते हैं। वो तो गया सीधा खाना खाने, आजा। एंड नेक्स्ट बताओ गाइस नेक्स्ट हम क्या करें इसमें। मैं सोच रहा हूं अपनी गाड़ी के लिए ना एक अलग घर बनाए। भाई पिक्स तो देख सकते हो गाइस आप कितने ज्यादा पिक्स हो चुके हैं अपने पास। ओके एक और बछिया भाई, आजा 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 चला। यहाँ पे गाइस इसने फंसा दिया है अपनी माँ को। ओके, चलो कोई नहीं, I think ये मीट हटाऊंगा सो ये निकल जाएगी बाहर।
भाई ये नहीं आ रही है गाइस। तो चलो गाइस फाइनली आज हमने अपनी काउस को उनके BARN HOUSE में डाल दिया है। एंड आई होप गाइस आज की वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना, कमेंट करना एंड uh, मन करे तो यार चैनल को जरूर Subscribe कर लेना। तो चलिए गाइस मिलते हैं हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, see you guys in next video, bye bye.